दिल्ली के नौर्थीस डिस्ट्रिक में थाना नियूस मानपुर के नहीं भवन का उद्गाटन दिल्ली पुलिस कमिश्रा मुल्ले पटनायक नहीं किया इस अफसरबन नौर्थ इस्ट डिस्ट्रिक पुलिस ने ओल वुमेन बाइक पैटरलिंग को अमुले पटनायक नेरी जन्री तिखा कर रवाना भी किया वेस्ट कारिकर में नौर्थ इस्ट के तमाम आला दिकारी के साथ छेतरे गन्माने वेक्टी भी मौज़ुद रहे आईए सुनाते हैं मौले पटनायक में मीडिया से क्या कहा इस एरिया जो दिली पुलिस के लिए एक इंपॉर्टेंट एरिया है नौर्थ इस्ट की पुलिस ने एक अच्छा स्कीम शुरू किया है और विमेन बाइक वाला और विमेन मोटसाइकल पेट्रोल्स हम बाकी दूसरे डिस्टिटों में पहले से ही चला रखे हैं अच्छा काम कर रहे हैं हम यह सोचते हैं कि जो हमारे विमेन पुलिस है यह भी लीडिंग रोल ले खास करके उन्ही एरियास में लीडिंग रोल ले जहां पर विमेन कंप्लेनेंट्स विमेन मेंबर्स और पॉबलिक के साथ इनके कंटाक्ट अच्छा बने तो इसी को ध्यान में रखते हुए यहां पर इसी डिस्टिट में भी कुछ ऐसे वालरेबल जगा होंगी जहां पर लेडिज बहतर मेहफूस अपने आपको एहसास उनको आएगा जब विमेन पुलिस पेट्रोल्स भी उनके साथ के बीच में मिलें बात करें तो यह आज हमारे डिली पुलिस की तरफ से यह लाँच हुआ है तो इनको हिदायत दी गई है कि खास करके स्कूल्स, कॉलेजेस, बस्टॉप्स जहां पर और आते जाते हुए ज्यादा संख्या में रहते हैं उनसे जाके मिलें उनसे बाचित करें और पुलिस और जनता की बीच में जो संपर्क है उसको और बहतर करें और कोई अगर क्राई में के साथ कुछ छेड़ खानी इस टाइब के करते हुए दिखाई दे उनके खिलाब भी सक्त कानूनी कारवाई करें अंधर साल पहले हैं जैसे कि मैंने कहा कई और डिस्टिट में हम लोगों पहले से इसको चला रखा है तो इस डिस्टिट में यह शुरूआ अबी शुरूआ कि इसका मतलब नहीं कि पहले वीमें कुलिस यह पे पेट्रोलिंग कर नहीं जाते थे विमेन पुलिस पहले पेट्रोलिंग में जाते भी थे, ग्रूप गर्ष्ट करते थे, SHO साहिबान के साथ भी पेट्रोलिंग करते थे लेकिन ये एक exclusive system है कि उनको एक bike भी दी गई है और rider खुद है, खुद चलाएंगी और साथ भी और लेडी बेटेंगी, दोनों अपने एरियास में ज्यादा visibility रखेंगे, खास करके एरियास में जो हम समझते हैं, हमको ये लगता है कि एरिया थोड़ा vulnerable है for crime seconds women, उन एरिया में अच्छा काम करेंगे और जनता के साथ अच्छा संपर्क बनाएंगे अच्छा संपर्क बनाएंगे सब्सक्राइब करें